तब्दिली वक्त के साथ साथ खांदन निजामे तब्दिली आ रही है किसी जमाने में दादा, दादी, मा, बाब, चचा, चच्ची और हकीकी और रिष्टेदार के भाई इन सबसे मिलकर एक खांदन बनता था इसे मुश्तरिक खांदन कहा जाता था, सब लोग एक साथ रहते थे, मुलाजिमत, कारुवार, तिजारत के सबब एक खांदान के अफराद अलग-अलग मुकामात पर रहने लगते हैं इस तरह इनके अलग खांदान बन जाते हैं ऐसे खांदानों को मुनफसल खांदान कहा जाता है इस तरह खांदानी निजाम में तब्दिली होते गई प्यारे बच्चो आईए अब हम खानदान में आमारी जिम्मेदारियों के बारे में जानते हैं पानी बरना, खाना पकाना और सफाई किसी भी घर में रोजान किये जाने वाले काम है घर में काक्रिबात होती है तेवार मनाये जाते है महमान आते है इनकी खातिर मुदारत करने पड़ती है बुजर्गों की सेहत का खैल रखना पड़ता है घर में इस किसम के बहुत से काम हुआ करते है इन कामों को सबों ने आपस में बाट लेना चाहिए घर के काम सभी मिलकर करे तो किसी एक पर बोज नहीं पड़ता घर के सभी छोटे वड़े काम एहम होते है ये काम मुहपपर और अपनाये से सभी करते है ये बात हम सब जानते है प्यारे बच्चो अब आप ये बताईए के हमें घर की सफाई और आराइश क्यों करना जरूरी है अपना घर अगर साफ सुतरा और सलिके से रखा हो तो हमें खुशी होती है घर में हर तरफ सामन विखरा पड़ा हो तो किसी को जरूरत की कोई चीज वक्त पर नहीं मिलती घर को साफ सुतरा रखना खांदान के सभी लोगों की जम्मेदारी है घर का कचरा यहां वहां ना फेके इसे कचरे की खास टोक्री ही में दाले कचरा घर के बाहर तो बिल्कुल ना फेके इस से अपने माहुल को साफ रखने में मदद मिलेंगी प्यारे बच्चों आप इस बात को भी जहन में रखे के घर का गिला और खुशक कच्रा अलग रखे उसे दो अलग-अलग टोक्रियों में डाले गिले कच्रे से खा तैर की जा सकती है सुके कच्रे से कागज, शिशा और टीन अलग किये जा सकते हैं और इनका दोबारा इस्तिवाल किया जा सकता है प्यारे बच्चों आपको मालूम है के मुबाइल, सीडी, डीवीडी, पेंट डॉइड इसी तरह कम्पीटर वगेरा इलक्ट्रानिक अशिय का इस्तिमाल बड़े भैमाने पर होने लगा है ये चीजे खराब हो जाए तो हमेशे के लिए बेकार हो जाती है इन बेकार चीजों का जो कचरा जमा होता है इसे इकचरा कहा जाता है इकचरा ठिकाने लगाना एक बहुत बड़ा मसला है झाल झाल